Hey everyone, welcome to my cooking lunch vlog. I hope all of you are doing well. तो रोज़ रोज़ नया क्या बनाए लंच बॉक्स के लिए या फिर लंच के लिए या फिर डिनर के लिए, वही बेसिक सा खाना, वही बोरिंग सा खाना। तो आज मैं वही बेसिक वही बोरिंग खाने को काफ़ी ज़्यादा टेस्टी एंड हेल्दी बनाने वाली हूँ। आज मैं बना रही हूँ मूंग दाल पालक, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो वही बेसिक सा खाना काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेगा, लगेगा कि आपने होटल से लेकर के आया है। तो यहाँ पर मैंने मूंग दाल ली है, उसे दो तीन बार अच्छे से धो लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर साबुत वाले मूंग दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसमें हल्दी और नमक डाल रही हूँ और पानी डाल देंगे और इसे दो तीन विसल तक अच्छे से पका लेंगे। आप अगर साबुत मूंग दाल का यूज़ करें तो एक विसल ज़्यादा लगाएं। आप लोग पूछते हैं ना कि आशीष आपकी हेल्प क्यों नहीं करते कुकिंग में, तो जब भी मैं कुकिंग करती हूँ आशीष अभियू को लेकर के नीचे वॉक पे लेकर के जाते हैं। आप लोगों ने नीचे देखा वही थे। तो यहाँ पर ढक्कन लगा लिया है मैंने और दो विसल आने तक इसे कुक कर लेंगे। जो पत्ते थे वो एकदम क्लीन थे, एकदम हरे भरे थे, घर के थे तो एकदम साफ़ सुथरे थे। और इस तरह से घर की चीज़ें आप <laughs> लगाएं और इसे इस्तेमाल करें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो फिर मैंने इसे दो तीन बार अच्छे से पालक को धो लिया है और इसे बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो इस दाल को चना दाल में भी बना सकते हैं, अक्सर चना दाल में ही बनाया जाता है, बट आप इस तरह से मूंग दाल से ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा यमी लगता है खाने में। और तड़के के लिए मैं यहाँ पर एक प्याज यूज़ कर रही हूँ, बारीक काट लेंगे उसे, साथ ही थोड़ा सा अदरक और लहसुन भी बारीक बारीक काट लेंगे। आप चाहें तो इसे कूट भी सकते हैं। और जो मिर्च है मैं इस तरह से डब्बे में डाल करके स्टोर करती हूँ, टिश्यू पेपर लगा के अच्छे से क्लीन कर लें आप, डंठल तोड़ करके आराम से बीस से पच्चीस दिन तक चल जाते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। अब तड़का तैयार करते हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तेल डाला है कढ़ाई में, साथ ही थोड़ा सा घी डाला है, एक जीरा तेज़पत्ता, एक जीरा नहीं मतलब जीरा डालेंगे और एक तेज़पत्ता, थोड़ा सा हींग और एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे। और इस तरह से मैंने यहाँ पर कुछ खड़े मसाले डाले, इसे मैंने कूट लिया था, मतलब गरम मसाले इसमें कि लौंग, दालचीनी और इलायची था। और ये मैंने अदरक और लहसुन डाल दिया है और अच्छे से इसे धीमी आंच पर रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसमें प्याज डाल देंगे और साथ ही हरी मिर्च डाल देंगे। इसे थोड़ी देर के लिए भूनेंगे ताकि जो प्याज है और हरी मिर्च है अच्छे से सुनहरी हो जाए। आप हरी मिर्च अक्सर बाद में ऐड करें ताकि इस कलर के साथ साथ इसका टेस्ट भी बना रहे। अब इसमें हल्दी साथ ही डाल देंगे धनिया जीरा का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। मसाले जले ना तो आप थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दें, क्योंकि मसाले बिल्कुल भी अच्छे से पक जाने चाहिए। इसी तरह इसी से जो सब्ज़ी का टेस्ट या फिर किसी भी दाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर। आप अगर टमाटर नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर थोड़े से इमली का पानी भी डाल सकते हैं।
जो दाल है वो भी चेक कर लेते हैं। देखिए दाल मैंने दो विसल लगाया था, आप अगर साबुत वाली यूज़ कर रहे हैं तो तीन से चार विसल लगा लें। दाल यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं और टमाटर भी सॉफ्ट हो गया था तो मैं इसमें अब डाल दे रही हूँ पालक। और थोड़ी देर के लिए इसे भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। जैसे ही डालेंगे पालक एकदम से सॉफ्ट हो जाएगा, पता ही नहीं चल रहा है कि पालक डाला था मैंने, बहुत सारे पालक तोड़े थे फिर भी सारा यहाँ पर गल गया। दाल डाल दिया है इसमें, अच्छे से इसे मिला कर देंगे और तीन से चार मिनट तक के लिए इसे अच्छे से उबालेंगे। दूसरी साइड मैं यहाँ पर चावल चढ़ा दे रही हूँ कुकर में ताकि फटाफट से सारी चीज़ें हो जाएंगी। इस तरह से आप अगर काम करेंगे ना तो बहुत ही जल्दी सारी चीज़ें बन जाती हैं। दाल बॉयल हो गया यहाँ पर अच्छे से, ऊपर से मैंने इसमें बारीक कटा हरा धनिया और थोड़ा सा घी डाला है। देखिए दाल एकदम टेस्टी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है, बच्चों को भी दीजिएगा, बहुत ज़्यादा ही यम्मी लगती है। अब मैं आज यहाँ पर बना रही हूँ Bharwa karela, जो कि बहुत अलग तरीके से बनाऊंगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। जो लोग सोचते हैं ना करेले टेस्टी नहीं होते हैं या फिर कड़वे लगेंगे, लेकिन आज मैं ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिससे कि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर छः करेले लिए हैं, छोटे साइज़ के हैं। जब भी आप इस तरह से Bharwa karela बनाएं तो छोटे साइज़ के लिए तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनने में भी काफ़ी मतलब जल्दी से बन कर के तैयार भी हो जाता है। तो ऊपर वाले स्किन मैंने हटा लिए हैं, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं हटाया, आपको बिल्कुल भी कड़वा नहीं पसंद तो आप और हटा सकते हैं। और अंदर से इसे बीज निकाल देंगे, तो जो बीज हार्ड है ना उसे हटा दीजिएगा आप, नहीं तो जब खाएंगे ना तो पटर पटर लगेगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इसके सारे बीज हटा लिए हैं, जो हार्ड थे उसे हटा दिए हैं और जो सॉफ्ट है उसे आप स्टफिंग में रखें। अब इसके लिए स्टफिंग बनाते हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फुटानी लिए, जिसे कि बंगाल ग्राम भी बोलते हैं। और अगर आपके पास ये ना हो तो आप यहाँ पर भुनी हुई बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं, सेम टेस्ट आता है। साथ ही इसमें मैंने डाल दिया है भुजिया सेव, आप यहाँ भी कोई भी तरह का नमकीन डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच सौंफ, साथ ही डाल देंगे इसमें दो एक चम्मच सॉरी एक चम्मच डाल देंगे वाइट वाली तिल। आपको पसंद हो तो आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा, अगर नहीं पसंद तो स्किप कर दीजिएगा। साथ ही इसमें डाला है दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट और मैंने छोटा वाला चम्मच यूज़ किया और इसे दरदरा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है, बस हल्का सा दरदरा करना है आपको। इसके बाद इसे निकाल लेंगे एक बाउल में और बाकी की सारी चीज़ें ऐड करेंगे।
इसमें डालेंगे अब धनिया पाउडर, मतलब बेसिक मसाले। साथ ही दो चम्मच धनिया पाउडर डाला, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें क्योंकि भुजिया में भी नमक होता है तो ध्यान से डालें। साथ ही डाल देंगे इसमें एक चम्मच आमचूर। अगर आप यहाँ पर आमचूर नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर इमली का पानी, नींबू का रस ये सब भी डाल सकते हैं या फिर अचार भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। देखिए ये जो मसाला है ना, इसे आप भिंडी में, टिंडे में, बैंगन में, किसी भी चीज़ में भर सकते हैं। तो मसाला काफ़ी ज़्यादा था यहाँ पर तो मैंने इसे निकाल दिया है। और जो करेले के ऊपर वाली सतह हटाई थी ना और अंदर के बीज, उसे मैं यहाँ पर थोड़ा सा चॉप कर दे रही हूँ ताकि मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब क्या करेंगे, इसे मसाले में डाल देंगे और साथ ही इसमें डाल देंगे तेल। तो ये मल्टीपर्पज़ मसाला है, आप इसे बना करके रख सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने भरवा बैंगन की रेसिपी शेयर की थी, तो आप उसमें भी ये स्टफिंग भर सकते हैं, ऑलमोस्ट सेम है। अच्छे से इसे मिला देंगे। देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ये बाइंड हो रहा है, तो इसे आप दबाते हुए करेले में भरे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको इतने पसंद आएंगे कि आप जब भी खाएंगे मुझे ज़रूर याद करेंगे। तो वैसे तो हम लोग दो ही लोग हैं खाने के लिए, लेकिन फिर भी छः करेले आशीष लेकर के आए हैं क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है ये। और दूसरी साइड मैंने यहाँ पर स्टीम करने के लिए पानी चढ़ा दिया है। तो आज मैं इसे स्टीम करके बनाऊंगी, मतलब स्टीम करने के बाद मैं आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो इस तरह से आप इसे स्टीम कर लें और इसे स्टीम करने में आपको आठ से दस मिनट लग जाएंगे। छोटे वाले करेले थे तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने में। और दूसरी साइड राइस भी हो गया था, तो मैं क्या करूँगी ना कि जो करेले थे उसे दूसरे साइड कर दूँगी और इस साइड मैं यहाँ पर रोटियाँ बना लूँगी। तो ये मल्टीग्रेन आटे की रोटी है, आप लोग भी इस तरह से रोटियाँ भी डिफरेंट डिफरेंट तरह की ट्राई कर सकते हैं। हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी होता है, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। वही बेसिक वही बोरिंग सा खाना भी हमें अच्छा लगता है खाने में। और आपको लगेगा कि आपने होटल से खाना लेकर के आया है, बहुत ज़्यादा यमी बनते हैं। आप लोग ट्राई कीजिएगा। तो कैसी लगती है मेरी वीडियोस मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और देखिए यहाँ पर जो करेले हैं ना वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, तो आप इसमें कुछ भी फोक या फिर टूथपिक डाल करके इसे चेक कर लें। बहुत ही आराम से जब चम्मच अंदर घुस जाएगा तो आप समझेंगे जो करेले हैं ना अच्छे से पक गए हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला है, साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़े से वाइट वाले तिल डाले हैं, ये उड़ रहे थे तो मैंने ढक दिए हैं। अब जो करेले हैं ना, जो मतलब सॉरी जो स्टीम हो गए थे वो इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर करेलों को फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से बना करके देखिएगा करेले बहुत अच्छे बनते हैं। उसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और जो स्टफिंग वाला मसाला था ना वो इसमें ऐड करेंगे।
एक चम्मच मैंने यहाँ पर भर के मसाला ऐड किया। इसे लो फ्लेम पर अच्छे से एकदम क्रिस्पी कर लें। बहुत बहुत यमी बनते हैं। आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सॉरी, और जब भी बनाइएगा छोटे वाले करेले से बनाइएगा, बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। मैं जनरली छोटे वाले करेले से ही बनाती हूँ। देखिए करेले कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, बड़े तो क्या बच्चे भी खा लेंगे, ये इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं। और कुछ लोग मुझे करेले की रेसिपी भी मांग रहे थे, इसलिए मैंने आज ये बनाई है और आशीष को बहुत ज़्यादा पसंद है। रोटियों को रैप करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Oddy Uniwraps, क्योंकि इसमें जो रोटियाँ लंबे समय तक सॉफ्ट रहती है और इसमें कोई हार्मफुल केमिकल वगैरह भी नहीं है। तो इस वीकेंड मैं यहाँ पर बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी रेसिपी शेयर करूँगी, मतलब सैटरडे या फिर संडे, तो आप लोग ज़रूर से देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। और ये सिंपल सा बेसिक सा खाना भी आप इंटरेस्टिंग तरीके से बनाएंगे तो वो भी खा करके मज़ा आ जाएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।